नमस्कार सौगत है आपका समाचार प्लस में मैं हूँ आपके साथ विवेक शुकला और आप देख रहे हैं बिग बुलेटे लोगसवार चुनाव की रणवेरी बच चुकी है तारीखों का एलार हो चुका है और चुनाव परचार शुरू हो गया है कॉंग्रिस की अगर बात कर ली जाये तो कॉंग्रिस में इस समय एक एक कदम ऐसा उठाया जा रहा है मानो कि हर उस बात पर चोट करना जिससे सत्ताफक्ष लाब ली जाता हो मसला चाहे वो मंदिर जाने का हो मसला चाहे वो गंगा से जुड़ा हुआ हो और मसला चाहे वो प्रेंका गांधी को मैदान में उतारने का हो प्रेंका गांधी जी मैदान में उतरी और मैदान में उतरने के साथ अब गंगा की आस्रे ही सही वोट धूरने की कोशिश में जुट गई है प्रियाग राज से काशी तक के लिए गंगा से जाना प्रेंका गांधी का और इसके पीछे राजनितिक माइने क्या है इस पर राज चर्चा करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि चुनाफ के वक्त जब यह तस्वीरे सामने आती हैं तो फिर इसके क्या इतने बड़े माइने होते हैं कि वोट वेंग्ट में भी परिवर्तन हो जाता है समझेंगे खास मेमान हमारे साथ जुड़ेंगे जी हां तो वोट के वास्ते गंगा के रास्ते क्या इसलिए रहे हैं क्योंकि प्रेंका गांधी ने प्रियागराज टुकाशी वोट के रास्ते प्रचार करने की वोशिश की प्रचार अभ्यान शुरू किया प्रियागराज में बहुंशी हनमान मंदिल से शुरुवात की पू किया गया क्योंकि नमामी गंगे प्रदान मंतरी नरेंदर मोदी का एक ड्रीम प्रोजेक्ट है और इसको लेकर अभी तक कुछ भी स्थिती साफ नहीं हो पाई कहा जाता है कि 30% तक गंगा साफ हो गई लेकिन 5 सालों में 30% ही गंगा यदी साफ हो पाई तो बाकी फिर गंगा का इसतर कैसे होगा गंगा कितनी मैली होगी या फिर गंगा को छोड़ कर उस गंगा के आसरे ही सही वोट पाने की खौईश है और क्या उन राज्यों पर भी निगा है जो गंगा के किनारे बसे हुई है समझें कोशिश करेंगे उससे पहले आपको लगातार बताते हैं कि कैसे शुरुवात हुई प्रेंका गांधी की इस चुनावी समर्की कैसे वो प्रयागराज पहुची और कैसे उनका वहाँ पर स्वागत किया गया कारकरताओं की भीड थी तो आचार सहता को लागू हो गई है देश चुनावी मूड में है नेता और जनता अपने अपनी भागीदारी सुनेशित कर रही है तो 140 किलूमीटर का इस सफर होगा प्रयंका ने पूजा पाट करके इस वोट यातरा की शुड़वात कर दी है प्रयंका गांधी ने लेटे हर्मान की दर्शन किये अन्मान मंदिर में प्रयंका ने पूजा अचना की संगम तटपर पूजा अचना की ये चार तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं प्रयंका के इंतिजार, लेटे हर्मान जी की पूजा अचना संगम तटपर पूजा भी की और बोट पर नर्जर आई प्रयंका गांधी इस यातरा में गंगा किनारे लोगों से मुलाकात करेंगी प्रयंका ने साची बात के साथ प्रयंका का अभियान भी शुरू हुआ है बधोई में राती विश्राम करेंगी प्रयंका गांधी लक्षा गरे के बाद मांडा भी जाएंगी मांडा के बाद बधोई के सीता मनी जाएंगी दुम्दुमा के लोगों से भी मुलाकात की जाएगी इसके बाद सिर्शा घाट जाएगी प्रेंका गांधी यानि कि कई सारे प्रोग्राम और बताएज़ जा रहा है कि तक्रीब दो दरजन जगों पर प्रेंका गांधी अपने इस यात्रा के दौरान रुक रही है तो प्रियाग्राथ से यही गंगा यात्रा शुरू हुई और यह सिर्फ उत्तप्रदेश के लिहाद से नहीं है मद्प्रदेश के पनारेकारियों के साथ भी प्रेंका गांदी बातचीत करने जा रही है तो सुन लेते हैं प्रेंका गांधी को कि इस यात्रा के दौरान वो क्या कुछ कहते हुई नजर आ रही है प्रेंका गांधी बोट यात्रा पर निकली है लेकिन इससे साफ हो गया कि कॉंग्रस का उत्रपदेश में कोई जमीन पे जमानाधार नहीं है अगर जमीन पे जमानाधार होता तो वो जमीन पे जलती अब वो अगर जल यात्रा कर रही है तो इससे लगता कि प्रियंका गांधी अब कॉंग्रस की भविस उस जल में अपनी संभावनाओं को तलास रही जिस तरीके से उस गाउं की लोगों को उजला में गैस का चूला तो वो जाएंगे तो जैसे ये परिवर्तन दिख रहा है कि अगर भारती जंता पार्टी की सरकार आज नहीं होती तो साइद प्रियाग राज से कासी की वो इस्टीमर यात्रा नहीं कर सकती थी तो आज यूपी जो उनका अपना होम स्टेट था उसी में सपा बस्पा उसको नकार रही है और इन्होंने कुछ कोशिज भी कि उस पर बायोती का साफ बार बार पैयान आ रहा है कि न उत्तरप्रदेश में न देश में इसे क्या मतलब कि महागटबंदन का कोई भरी से नहीं त्रिकोनी हो सीधा हो बड़ी गठबंधन की बात कही जाती थी कि सपा बस्पा का गठबंधन हो या इचलोती होगा और आप आप देखेंगे चैया उत्तरप्रदेश और देश हो पिछली बार से ज़्यादा बहुमत आएगा खरणा सोनू खान के साथ कमले सिंग समाचार प्लस देली तो छे ससेदिय शेत्रों के लोगों से कारकरताओं से मुलाकात प्रेंका गांदी इस स्यात्रा के दोरान करने जा रही है मकसद है इस मुलाकात के बहाने वोट को और जरा मजबूत करना माईने भी निकालने की कोशिश करेंगे खास मेमान हमारे साथ जूड रहे है हमें तिवारी हैं प्रवक्ता हैं बीजे पे से विवाज उक्ला नेता हैं समाजवाली पार्टी से प्रदेव सिंग प्रवक्ता कॉंग्रेस के और आज़ेश मैसुरी वरिश पतरका सबसे पहले प्रदेव सिंग जी आपसे शुरूआत करते हैं गंगा के आसरे गंगा के सहारे और वोट को तलाशे जा रहे हैं क्या इसको इस संद्रों में लें प्रेंका की यात्रा को या फिर इसको इस संद्रों में लें कि इसवाद 6 संसदिय सीटों पर कॉंगरिस को जारा बड़ा करना चाहती है और इसलिए गंगा के सहारे गंगा के पास जाकर गंगा की पूजा अर्चना करकर मंदिर मंदिर जाकर इसका भी कुछ अलग माईने निकाले जाए। आज अगर हमारी नेता कांग्रेस पार्टी की नेता प्रियंका गांधी जलमार्ग से उन मला, केवड, बिंद, इन जातियों के बीच में जा रही हैं उनकी समस्याओं को सुन रही हैं और आज परिसिदी क्या है इस सरकार में जो उनका मेरा अधिकार होता है मलाहों का खनन का जो उनका अधिकार है कानूनी वैस्ता है उसको वहाँ पर इससी क्या आज खनन माफिया सरकार के बीच में ऐसा एलाइंस हो गया है कि आज उनके हाथ से रोजगार च्छिन गया है उसके बगल में जो जमीन होती जहां पर खीरा, ककरी बोकर वो अपनी आजीवका चलाते हैं वो अधिकार भी उनसे छीन लिया गया है अगर इस पर संबाद करने अगर प्यंका गांजी जाते ही हैं तो महेश सर्मा जी कितनी अमारिया दिम चिंपड़ी करते हैं इससे ये लगता है कि बारतिये जनलता पार्टी के पेट में कितना दर्द हो रहा है ये आप जैसे ही कि इस तरीके की बात कर रहे हैं किया जल्मार की रही है हमने कांग्रेस पार्टी में साफ और असपच्च कहा है कि हम अंतिम ब्यक्ति को भी मिनमम आयकी गारंटी देते हैं ये हमारे निता से राहूर गांदी जीने का है तो इन मुद्दों पर अगर हम सड़कों पर जा रहे ह और तो बाती है ता पाटी के पेट में दा जी हो रहा है लगातार प्रदीब जी ठीक है आप मुद्दों पर बात करना चा रहे हैं लोगों से मिलना चा रहे हैं अच्छी बात है तो मंदिर में पूझ अर्चना करके कियो शुरूआते मुआ आप मस्जद में जाते अधिनलाल लेहरू जी जब कुम जाते हैं तो हिंदू मैथालोजी के हिसाब से अर्धिनलंग की जो विस्वुसा होती जो वस्व होते उसको पहन कियाते हैं पदान मंती स्री मोधी जी ने किस तरह के वस्व पहन कर गंगा का आचमन किया था यह आप सभी ने देखा और आपने दिखाया भी है तो गंगा का आचमन कांग्रेस पार्टिया इस देश को में हिंदू मैथालोजी को मानने वाले लोग आधिकाल से करते चले आ रहे हैं इसमें भार्तिय जन्ता पार्टी के हनुमती की जरूरत नहीं है उनको तो ये लगता है जो लोग डाक्टर मुंजे को मानने वाले लोग हो जो लोग वीरसावरकर की विचाधारों को आगे बढ़ाने वाले लोग हो जहां पर मूर्ती पूजा का विरोध वीरसावरकर ने किया वो लोग मूर्ती पूजा और हिंदू माइतोलोजी पे जब चर्चा करते हैं और अपना एकाधिकार बनाने की बात करते हैं तो कहीं ने कहीं लगता है कि आप बुन्यादी मुद्दों से हट रहे हैं आपने दो कोड वीरसाणा रोजगार देने की बात की थी आपने इन मुद्दों पे चर्चा किए यह पीछे हटे न जर आ हर रहे हैं तो कि लोग इनके बीट में जा रहे हैं जंता के बीट में दा रहे हैं आपने उस सवार के जवाब में दिया कि आखिर मजजिस से शुरुआत क्यों नहीं मंदिर से हुई इसको जस्टिफाइ कर दिया लॉटता हूं आपकी तरफ अमित तिवारी जी आप कुछ कहना चाहेंगे देखें अभी कांग्रेस के मित्र हमाय कह रहे थे मैं सुन राता बड़े ध्यान से आपने भी एक सवार किया कि आखिर मंदिर की और क्यों रुक मोदी हैं तब यह सब मुम्किन हो रहा है एक सो चालिस कीलो मीटर की जो यह यात्रा हो रही है प्रयाग्रास से कासी तक की यह मोदी जी की देन है मोदी जी ना होते तो यह यात्रा नहीं हो पाती है मां गंगा को अविलर्ण निर्मल और सच बनाने का काम भाती इनता पार्टी की सरकार नहीं किया है इन लोगों ने गंगा साफ हो गई इसका उदाना आपिसी से लाज़ते हैं पिजिए की रिबोर्ट पहा दिजे इनको हाँ बताई अमिर जी बिबेग जी साफ होने का यहीं दार्ण है कि जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी कुम लगा था माननी अक्लेस यादव जी कुम में गए थे मौरिश्यस के राश्पती आई थे उनके साथ इसनान नहीं किये थे इस बार अब दिकुम में भार्ती जंता पार्टी की सरकार ने चिस्णाल नway जाकर अकर लगा था जे में बड़ी वात नहीं है अबना भाईडार है आपके पास किसे बाते करते हैं आप अब जी पढ़िए उस समय की रिपोर्ट क्या रिपोर्ट पने वई अमेजी ये वताई है क्या बीजेपी सरकार ने किसी दूसरे देश की राजपती को बुलाया क्या आईए गंगा में इसमान करिए कुम्बु के दो औरान और जितने विदेशी परिटक हैं इस वार पुड़ी ना नोके परिटक है dai जी आफ अफिकत ये है कि गंगा की सफाई का जिस मकसद को लेकर आप चले थे वो मकसद पूरा नहीं हो पाया मंतरी आपकी बदल गए और अब जो गटकरी साहब है वो दावा करते हैं कि अगले एक साल के अंदर गंगा साफ हो जाएगी अब ये देखना होगा कि एक साल में गंगा कितनी साफ हो रही है पिसले चार साल में तो होई नहीं लोटता हूँ अपकी तरह वेगी महेश अर्मा जी के बयान पर भी इंसे जवाब लेंगे आरा हूँ आरा हूँ आरा सार डिवेट बहुत लंबी एक घंटे में सब चर्चा कर लेंगे शुवात में एक घंटे सारे कुशन हो जाएंगे तो फिर कैसे घंटा जो है अम और मुद्दों को ले पाएंगे वीवाश शुकला जी कॉंगरेस अपनी जमीन तयार कर रही है उत्तर प्रदेश में बीजेप अपनी जमीन तयार कर रही है उत्तर प्रदेश में अकले शारब मंदिर नज़र नहीं आ रहे हैं क्योँ आपि इसे कोश्चन दरा आईए थोड़ा से कुश्च ciao ओं में अखले शारब जी मंदिर नहीं जा रहे हैं चुनाव को देखते हुए नजर नहीं आ रहे हैं मंदिरों में देखे सबसे पहली बात मैं बता दू कि लोग मंदिर जा रहे हैं या कहां जा रहे हैं समाजवादी पार्टी को जनता के बीच में जाना है और जनता के बीच में लोकप्रियनेता है इस समय गडबंदन की स्थिती है मैं आपको उधा दू कि बहुजं समाज पार्टी ओस समाज पार्टी का गडबंदन डिवाज प्रेज़ हैं दुझा है यह हमारे लिए प्रजात तंत्र में पूजा के समान है हर व्यक्ति इस प्रजात तंत्र में पूजने के लिए अपने ओड का अधिकार के रूप में जो है जल चड़ाएगा तो जनता इस समय जनता जनारदन भगवान तो जनता है न हम जनता के सामने जाने हैं अकले जी जनता कि भगवार को मांगते होगे देखा अगया अगय जनता भगवार को इन नहीं कमाने राज्वर समझीय है तो कई ऐसे योजना इंदी और जहां तक गाउं को देने के बाद लोहिया आवास दिया तो यह सारी चीज़े ग्रामीर लोगों के लिए ही थी ना कि जो है जनता के लिए अकलेश यादः जी तो मेरे वीजेपी के प्रावक्ता जो कह रहे थे कि अकलेश यादो जी ने असनान नहीं किया तो अकलेश यादो जी असनान भी करते हैं और पूजा भी करते हैं योगी और भूजी की तरह ड्होंग नहीं करते हैं अकलेश अरभी तो अभी भी असनान करते हैं हम इसको करते हैं लेकिन इनकी तरह दिखावा नहीं करते चुनाओ प्रचार में उसका यूज नहीं करते हन्मान जी की जात नहीं बताते अपने चुनाओ प्रचार में कोई से होने चाहिए यह बीजेपी को जवाब देनी की कोशिश है यह अपने पक्षमे माहल बनाने की कोशिश है कि प्रयाग राज से अच्छी कोई जगा हो नहीं सकते ही भीवेगी चुनाओ अगया है आम चुनाओ है लोग्सभा का चुनाओ है अब बहुत महत्पून चुनाओ है इस समय हर राजनितिक दल किसी लग किसी रूप में जनता को आकर्शिप करने का प्रयास कर रहे हैं उसी प्रकार कांग्रेस जो है उनका भी प्रयास है कांग्रेस की पार्टी है उसने नया धन से शुरुआत की है कि वो मंदिन बंद्र जा रहा है स्याथ प्रयांका जी ने उसी के तहट यहनमान मंद्र जाके गंगा जी की यात्रा करके एक संदेश देने की कोशिश की है कि हम हिंदु धन के खिलाफ नहीं हैं हम हिंदु धन के साथ हैं क्योंकि अभी तक एक मैसे जो कांग्रेस पार्टी के प्रतिजा रहा था आम जनता के संदेबी कि वह केवन अलफ संक्यत जो उनके शंदाए के जो फर नाइस्थल हैं जो उनके धर्मस के इसमारक हैं के भलोव हो यह मजार हैं वहां जारह रहा हैं इसको स्याद बराबर करने के लिए इसको समनांतर करने के लिए इसको उन्होंने हिंदू धर्म के मंदिरों की और भी मत्था टेखना शुरू किया है जिसे की कॉंग्रेस पार्टी पर जो ये एक आक्षेप भारती जंता पार्टी या अन्य दल के लोग लगा रहे हैं वो आक आजिश जी इस मजबूरी को ये कह लिए जाए कि मोदी जी ने मजबूर कर दिया विपक्ष को कि आप भी मंदिर जाएए कुछ-कुछ ऐसा ही लगता है कि उन्होंने मजबूर कर दिया है कि सब लोग हर सर्व धर्म संभाव की ओदें और हिंदू धर्म भी कम जोर नहीं हैं क्योंकि पिछले चुनाओं ने इसको साबित कर दिया कि हिंदू वर्गे भी संग्ठित हो सकता है एक जुट हो सकता है और उसकी एक जुटता कोई नया गुल खिला सकती है हमें तिवारी जी आपने महेश शर्मा जी का बयान सुना होगा अभी कहा गया मुझसे कि इस पर भी सवाल कर लीजे मैं बाद में चर्चा करना चाहता था लेकिन जब बात उठ गई है तो करी लेता हूँ संसकर्ती मंत्री हैं लेकिन क्यों अपने संसकारी भूलते जा रहे हैं महेश शर्मा जी क्या इतना राजनिती का इस्तर गिर गया है कि किसी महिला को कुछ भी कहने से पहले दिमाग में जरा सा भी खयाल नहीं आएगा कि हम क्या कहने जा रही है और आप समर्सर करते हैं पहले रहे हैं जो उन्होंने कहा जो पांगेस प्राटी के राश्टी अधर्श का नाम लिया एसा गावं में होता है तो ऐसे सोच नहीं खिया हमें तिवारी जी यह बहुत दुरभाग की बात है कि जिस शब्द को लेकर आपको निंदा करनी चाहिए थी आप उसका समर्थन पेइत्व करेंगें और उस बयान स्कोर्ट करेंगें और किसी कि में दिवांट पूरी नहीं कर सक्ता है। में सकते यह जवाब है कि इस पर क्या कहेंगी आप ये भी बाहरती जन्ता पार्टी के चाहे सांसाद हैं चाहे विदायक हैं मंत्री हैं वह जन्ता के पती साफ बात करने में पीछे नहीं अटते और उनों में सकते हैं प्रवक्ता के लिए कि अबात्रब अबाधा का प्रयोक बिछले चुनाव में किया था इनके बाप्रवक्ता तमाम जनलों पर बोलते हैं उनी का समर्थन ये कर रहा है अमित्यवारी जी ये सही ता है गलत था बस इतना उसके बाद में आगे बढ़ जाओंगा वेग जी मैंने फिर कहा कहीं से कोई मनसा गलत नहीं रही है ये मन की बात में और बेको गलत नहीं है कि गलत बात अथा और वतिए क्ता नहीं हो ये को और अख्यों गलत अबात Pres να है तो मैं गलत होने मैं जानना चाहरा हैं कि अ मैं कहूं मूं से बोलूं कि उखना ने क्या कहा था या पंप पता नहीं है पता है फिर लेकिन उसमें भाव कहीं से गड़त नहीं है उंक्ते वाव और भाव मनसा सुर्षा विस्टि पर दिए चले हैं तो इसे और श्रमना कुछ नहीं है प्रदीर सिंग जी चुनाव की वेला है हर कोई लोगों को अपने पक्ष में करना चाहता है आप जो है रियायत बरत रहे हैं गठवंदन को और मायवती जी ने साफ कह लिया कि जरूरत नहीं है यह सब करने की साथ सी स्ट्रीटे छोड़ने की और यह सब करने की तेवर दिखा स्ट्रीटे वाइस लोगों के मंच पर सरकार को गर रहा है जो इन मदों पर खड़ा है उस सारे नहीं करना चुनाव कि बाद मंच पर लोग नेता निज़रा एächlich तहातों में एक किसी पार्टि कुए कि ने कि कि वही मोदी जी के सामने खड़े होंगे, बीजेपी के सरकार के सामने खड़े होंगे, आप सीटे चेड़ रहे हैं, मायवती जी मना कर रहे हैं, कोई जरूत नहीं है, ऐसार मत करिए। करनाटक से क्या ऐसी कोई आवाज दिख ली थी कि कोई हम बहुत बहांगर बंदन की तरफ जा रहे हैं। तो अगर अपने प्लेट फार्म से निकल कर कोई एक ही टार्गेट पे जा रहा है तो लड़ाई सबकी एक ही है कि युवाओं को रोजगार नहीं मिला किसानों को समर्शन मोल नहीं मिला महेंगाई बढ़ती जा रहा ही है और जिस तरीके तो उत्तरप्रदेश पे जहां पे हम बात कर रहे है पेले तो जिक्र नहीं होता है वो साथ तो नहीं आ रहा है प्रदीब जी सुन लिए आपकी लड़ाई बीजेपी से यह वाट ठीक है ऐसे बजबूरी क्या है कॉंगरिस की जो सीटों को छोड़ने का जिक्र किया जा रहा है तो राजबबन ने ऐलन किया था बता रहेंगे तो आफिर कॉंगरिस के से मजबूरी क्या है ने विवेगी देखिए आप जाए 2004 का चुना हो 2009 का चुना हो 2014 का चुना हो लोग सभाव में समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज़ पार्टी के साथ मिलकर कांगरिस ने कभी चुनावने लड़ा नमबर दो बाद हमारे राश्टी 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 राहूल कांदी जी ने साफ और असपस्ट का इस राजनितिक दल के नेताओं का हम इर्दै से सम्मान करते हैं और जब इस गटबंदन के लिए किज़ पर आश्टी द्लो मेरों पर आज प्रियंका गांधि का जाना वहाँ पर यह जंटापार्टी के पेट में नरध होना सभाविक था क्योंकि पर्मिछ तक्वर लोट रहो हो प्रजिप जी आपसे पूछूँगा आकर बीजेपी के पेट में ये दर्द क्यों होने लगा कि आप शब्द पर उतर आए मर्यादा पूरी भूल गए एक महिला के लिए और बिपंख्ष की उस महिला के लिए जो लोग प्रिये हैं जिनके लिए भीड जुटती है यदि उनके लिए भी हैं शब्दों का इस्तिमाल होगा तो फिर कैसे आप माईलाओं को सम्मान देते हैं इसका भी तो खुराजा करना पड़ेगा लोट रोग ब्रेक के बाद चल ब्रेक के बाद सौगत है आपका लगाता रमचार्चा कर रहे हैं प्रेंक गांधी की रा सिंगा और पेड़ दर्द क्यों हो रहा है इसके सबूत मिले हैं महेश शर्मा जी के उस बयान से जिसमें उन्होंने विवारस पर टिपड़े की प्रेंका गांधी के लिए क्या कहना चाहेंगी कि विवेक जी प्रेंका वाग्जा जी को हम कहीं से भी गंभिता से नहीं ले रहे हैं फेट में दर्द होने की बाती नहीं है कंभिता से अगर आप नहीं ले रहे हैं तो फिर क्यों ऐसे अप्षब बिस्तमार कि जा रहे हैं विवेक जी प्रेले मेरी बात सुना है उनके उनके राश्ची अद्धक्ष उनके भाई राहूल जी नहीं कह दिया जब प्रेंका जी आई कि 2019 में हम इंको ला रहे हैं तैयारी 22 की हो रही है राहूल जी ने प्रेंका जी को इसलिए उतारा है कि राह बरेली और अमेठी बचा लिया जाए पिछली बार भी आपने दे मुस्किल से चुनाओ जीते थे तो इस बार राह बरेले लिए हमेठी नहीं बच्चे का आपे बताईए आज उसी के लिए आज उसी के लिए परसान होका ला साखी पे तो आप इस तरह कि आप मर्यादे पिपली को रहेंगे सुपा स्पा सुपा स्पा स्पा सुपा से उसीते आप बीच क्चोड़ रहे हो सर अमेठी सीते आप भी थोड़ रहे हो बिहार में देखा हमने कैसे चठवंदन किया आपने हमें जी आप महे शर्मा जी के शब्द को लेकर कुछ कहना चाहेंगे जो नोंने किया मंसा सोथ इच्छा ये सब एक करब बिवेक जी जो सवाल है जो आपने का बार्टी करेंगे शर्मा जी को पुरे मारे थे जब शुक्रे आप प्रद्दी तो ये महें सर्मा जी को तुम पुरुस्क्त करें जा रहा हैं लोग राजेश महें शुरी जी छे लोग सवा सीटें आती है इस दोरे के दोरान इस गंगा यात्रा के दोरान इलावाद फूलपूर भधोई लिग मिर्जापूर चंदौली और वारान सी जहां पर लोगों से मुलाकात करेंगी ये छे सीटें इसलिए महें पूलपूर में उप्चनाओं में तो हार हुई लेकि बाकी वारान सी नरेदर मोदी के लिए चंदौली पांडे जी के लिए और प्रियाग राज और बधोई ये महतपूर पूरवांचल का वो शेत्र जहां पर बीजेपी अपने आपको मजबूत मानती है तो चनौती इसवार बीजेपी को उनीक के गड़ में देने की की जा रही है प्रियंका गांदी के द्वारा इसके माइन है आप कैसे महसूस कर रहे है ये हर राजमेतिक दल जो की है और उद्देश ये है कि जो उनके इस्टार पिचारा के वो अपनी सीटों पर विसेज ध्यान दें टाइम जादा दें दूसरे इस्थानों पर ना जा पाए यहार राजमेतिक दल की अपनी रणनीत होती है कि उनके इस्टार पिचारा को उनकी सीटों पर सीमित कर दें संभाता मैं समझता हूँ कि प्रियंका गांदी जी ने इसी लिए इन छेत्रों पर सुरुवात की है जिस तरह से नरेज मोदी जी ने अमेठी में अभी बहुत बड़ी रहली की और ये कोशिस उनलों को ने भी करने की भाटपा ने भी की कि वो कांगरेस के लोगों को उन सीटों पर रोकें और वो अपनी सीट को भी से ध्याम दें दूसरी सीटों पर उन ना जा सकें मैं समझता हूँ कि उसका उद्देश ये अधिक है कि प्रेंका जी के साथ सावित्री वाई फुले नजर आई तो ये कहीं न कहीं बीजेपी भी नहीं है निशाने पर गठवन्दन भी है दलित वोडवेंक को लेकर जहां तक जहां तक विवेक जी मैं समझता हूँ बस्ता सुप्रीमो मायावती जी की निगाहें 2022 के चुनाओ पर हैं 2019 के चुनाओ पर नहीं है ज़्यादा वो 2022 के चुनाओ पर हैं इसलिए वो नहीं चाहती है कि कहीं से भी ये संदेश जाए कि कांग्रेस का और उनका कोई गटबंदन है और कांग्रेस से गटबंदन उन्होंने इसलिए नहीं किया वो अपने को सुतंत दल के रूप में अपने वोट बैंक को लेकिन राजेश जी आप बाइस का जिक्र कर रहे हैं तो क्या बाइस में समाज़ादी पार्टी के साथ ही चुनाओ लड़ा जाएगा ये तो वक्त बताएगा कि आगे उनका गटबंदन चलता है कि नहीं चलता लेकिन बसपास सुप्रीमों अपने जो वोट बैंक है उसको सुरक्षित करना चाहती है और उसी वोट बैंक पर सेंद लगाने की कोशिश कर रहे है ये प्रेंका जी उससे सतर्क हो रही है उससे सतर्क है अब मायवती जी का निगाएं उस हो रहे है इसलिए वो कांग्रेस से पुरा ठीटक रही है जीड़क रही है विवाजी समाजवारी पार्टी लास्ट मुमेंट तक चाहती रही कि कांग्रेस से गटबंदन हो जाए और अखले श्यादव लाश्ट लाश्ट बार तक कहते हुए नजर आए कि नई कॉंग्रेस के साथ हमारा गठवंदन है लेकिन मजबूरी ये है कि जिसके साथ मजबूती से गठवंदन कहा जा रहा है बस्पा से वो कॉंग्रेस को बिल्कुल पसंद नहीं करती है तब ऐसे इ दिख रहा है सपा और बस्पा का जो गडबंदन उत्तरपदेश में इतना मजबूत हो चुका है कि आपने उसका उधारन उप सुनाओं में देख लिया है लोकसवा के जिसमें फूल पूर्पूर्ण सीटे मैं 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 जवाब दे रहे हूं मातपूर्ण सीटे क्या कि बीज देश के उत्तरपदेश के हित में और आगे चलके देश के हित में होगा तो आज जो दोनों पार्टियों का गडबंदन है चाहिए अकलेश जी और माया वती जी का वो पूरे लोकसवाचुनाओं में एक नई तस्वीर उभर के लेके आएगा और मुझे लगता है कि इस लेगा विवा जी गडबंदन तो उत्तरपर्देश तक सीमित है अब देश को नया प्रदामांतरी खाली अत्तरपरदेश में थोड़े नालोक सभा चुनाब हो रहे हैं उत्तरपरदेश से प्रधार मंतरी मिलता है ऐसी कोई जरूरी नहीं है समयधार में लिखा है आप अस स्वाल इतना वड़ था कि बस्पा क साथ जो आप मजबूती की गटफन्दन का जिकर कर रही है, बस्पा कांग्रेस से छठक रही है, दूरीयों का जिकर कर रही है और एक तरह से काया जाए कि किसी भी तरह की बाते तक प्रफ़ी नौबत नहीं चाहती बस्पा और आप उनी बस्पा के साथ हो आपका सुप्ट कॉंग्रेस के साथ हो सकता है अखले शारब का राहूल गांदी के साथ क्योंकि पिछली वार आपका गडबंदन था विदान सवाचुनाओं में सपा और राहूल गांदी को कॉंग्र प्रफ़ा के साथ है उस सारी चीजे हम नहीं कह सकते हैं उस समय क्या रणे नीती बनेगी और रहा हूं बस्पा की कॉंग्रेस से दूरी है बस्पा कॉंग्रेस पश्ब ने कर रही है कि सपा और बस्पा का जो गडबंदन रहे वो बहुत ही मजबूत है और उत्तर मैं नहीं कह रहा कि कमजोर है बहुत मजबूत है और इसी मजबूती को यदि और जारा मजबूत करना है तो फिर जो बसपा अपने favor में नहीं समझती जिस party को Congress का धिंगर कर रहा हूँ कि समझवारी party की भी यही कर दिए जाना चाहि रहा हूं आजेश जी गटवंदन को लेकर जिक्र है गटवंदन को लेकर उत्रप्रदेस में सर्वे भी सामने आए हैं अच्छी खासी सीटे मिलती हुए नजर आ रहे हैं लेकिन जब तक जनता अपना फैसला ना दे दे तब तक यकीन करना किसी पर भी मुश्किल है कि क्या कुछ exactly होने जिए वी हैं आप यह जो समीकर बन रहा है कि समीकर को क्या है if डिएूरओं जिब्वीर्ण की लिए यह इस पूस्ट तोर पे यह तीनो पन रहेह ये तिक्रमात्मक इस्थित को दिखाई दे रहा है कि तिक्रमात्मक इस्थित उत्तरप्रदेस में बनेगी सपा बस्पा गटबंदन बहुत मजबूती से ड़एगा कांग्रेस बहुत मजबूती से ड़एगी उनकी पूरी तयारी है और भार्ती जंता पार्टी पूरी तयारी के साथ इस चुनाव मेदान में उतरी है उनके साथ जिसका जिक्र विवाजी ने भी किया कि चुनाव बाद देखा जाएगा कि प्रदार मंतरी यूपी से निकल के सामने आएगा तो क्या आप ऐसा मैसूस करते हैं कि हो सकता है चुनाव के बाद कॉंग्रेस अभी भले ही अकेले चुनाव रड़ रही हो बाद में कुछ ऐसा गटबंदन के सामने हो जाए यदि आखड़े कुछ कम पढ़ते हैं बीजेपी को तो सरकार हटाने के लिए यह सब मिल जाए अभी अभी तक जो दिखाई दिया कि जैसे पश्चिम बंगाल में सभी गटबंदन दल के नेता एकत्र हुए और चार दिन में ही सब शिटक के बाहल हो गए गटबंदन आकार नहीं ले पा रहा प्रयास बहुत हुए ममताब एनरड़ जी ने भी बहुत प्रयास किया इसी प्रकार करनाटक में भी बहुत प्रयास किया गया दिल्ली में अरविन के जीवाल जी ने प्रयास किया लेकिन यह गटबंदन कोई रूप ले नहीं पा रहा अभी तक और उसके पीछे साथ प्रधान मंत्री के नाम की गोस्रा है। वो प्रधानमन्ती के नाम की गोस्रा नहोना ही कड़बंधन को कोई रूप नहीं दे पा रहें। वो राज़तु के नाम पर कोई एकमत नहीं हो पा रहें। तो, क्या राजेश जी, यह लड़ाएं सिर्फ, मोधी, मौहल के बनाव haram हो गो नहीं मुझे ऐसा नहीं लगता क्योंकि गड़बंदन में तमाम दल जो है अभी कमजोर नहीं है तमाम जो छेत्री दल हैं वह हमारे यहां बहुत मजबूत हैं हिंदुस्तान में जैसे चंदबावु नाइडू हैं अपने शेत्र में बहुत मजबूत हैं उसी प्रकास यह सपाबस्वा गटबंदन उत्तर प्रदेश में बहुत मजबूत है तो आप ऐसा यह कहां नहीं जा सकता है कि केवल मोधी बनाम राहूल गांधी यह चुनाओ है प्रदीप सिंग्ज मा गंगा ने मुझे बुलाया है और बात बड़ी फेमस हुई और उसके तो मतलब कई लोगों ने सुना और कई लोगों ने पसंद भी किया तो क्या प्रेंक्या गांधी को भी मा गंगा ने बुलाया था अधिश के प्रदानमंत्री ने बहुत जोसों से कहा था ना मुझे बुलाया गया है मुझे मा गंगा ने बुलाया है आज भी मा गंगा कहा चल अगर इतना मैला है आज भी उसके बेटे अगर बेसहरा हैं उनसे अपना पुस्ताहिनी रोजगार छीना जा रहा है तो ये कमी किसकी है सवाल किस पर खड़े होने चाहिए पुस्ताहिए पुस्ता स्थावे पुस्ताहिए पाणी इसे पीचे अटा है क्योंकि आपकी इह बात तो इनके लिए नीती नहीं है डाड़े भांते उसकी हैं प्रृपियर्टी रिफे यहां जब हमने इसकी निसाम मैं एक अदम उठाय किया तो नंजीती की रिपोर्ट ती राजु जी की सरकार में कि 92% गंगा मा गंगे साफ हुई है आज NGT न तो बार्तियंता पार्टी है न समाजवादी पार्टी न का अगर NGT एक निया एला है जिसने बताया कि एक बूंदली गंगा साफ नहीं हुई तो सवाल खड़े होंगे या नहीं खड़े होंगे और जिनके ओपर ये भार था बानवे फीजदी गंगा कब साफ थी मैं आपना चाहता हूँ प्रदीप सिंग जी बानवे फीजदी गंगा कब साफ थी राजियू जी के कारकाल में एंजी टी की रिपोर्ट भी है आज खनन माफिया एक सिंडिकेट बनाकर उनके उनके उनादकारों का हनन कर रहे हैं तो ये सवाल पूचिन सवाल में मचवारों के साथ अब स्रीवति प्यंका कांधी जी पहुंच रही है तो बाती अंदा पार्टी के पेट में इतना दर्द हो रहा है कि आप उनके प्रदीप सिंग जी बीजेपी और कांग्रेस में ऐसे आई बयानवीर और बहादूर नेता हैं जो अकसर सामने आते रहते हैं विवेग जी जूते मानने वाले एक हैं सरब प्रद्रपाटी जी जूते मारे और आपकी जूते मारे उन्हें पुरस्वित कर रही है बीजेपी के विदायब कोई तो मारे एक कौंसे कॉंग्रेस को मारे तो पुरस्कार कर रहे हैं आपसा खेल होगे उन्हें पदात नहीं कर रहा रहा है इसको लेकर सवाल उठते रहे हैं सरकारों का जवाब आता रहा है कि कोशिश की जा रहे हैं गठवंदन की तरफ से अभी जो सवाल मैंने आपसे पहले पूछा था क्या आगे आने वाले समय में यह तस्वीर देखने को मिलेगी अखले शारब जी गंगा में डुपकी लगा रहे हैं मायवती जी मंद्र जा रही हैं ऐसी कुछ तस्वीर आप मैसूस करती हैं जी में अपने भगवान को कैसे पूछती हूँ यह मेरा तरीका है अकलेश जी कैसे पूछेंगे वो बता सकते हैं और उसके पीछे कैमरा कौन लगाता है ये चंद रेता और चंद पार्टी के लोग करते हैं कि जब अगरबती जलाने जाएं तो कैमरा लेके साथ में जाएंगे भाईया देखो हम गाये को रूती के लाए हैं मैं अब जाओ प्रेंगा जी कर रही हैं हम उस पर टिपड़ी नहीं करते लेगे दूसरी बात ये है कि आम पर राम मंदिर के नाम पर राम लाला के नाम पर सबसे ज़्यादा ओट बटोर कर सरकार बनाने वाले बिजेपी के नेता मैं कहूंगी हमाने मानने प्रदान मंत्री मोदी जी कभी आयोद्या धर्शन करने नहीं आते इस पर टिपड़ी उठनी चाहिए क्योंकि ओट उन्होंने उसी के लिए मांगा गंगा के नाम पर जो है उन्होंने जो है कई गंगा का बेटा कहके ओट मांगा है और बनारत की इस लूट पड़ते हैं आप जाइए गंगा में फो दिये एक मिरटे है और बात किसी को आप प्रिज करो भरिगांगा में कुटने का विवाश ख़ञाजी का विवाश खव्णी तुस्वेस मेला मन करके अन्य नहीं कि ववाश ख़खे का विवाश ख़खे हुई हुई हमीश प्रदीब जी एक मिनट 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 प् सादनिक तॉर पर ऐसी डिवेट में किसी को गंगा में कूधने का झिक्र ना करें अगर कोई कूध गया इंसे भी का अगर वो चले गए तर्फ में आप इस एक किस लग जा गया मैदम आप पर आप सिसका है रखी है कूदे का जिक्र ना करें आप मैं बताओ जहां तक जहां हम लोग धार्मिक लोग है यह पवित हो जाएंगे इतना जुट बोल रहे हैं बहुत से जुट बोल रहे हैं तो यह जाके फिर से उसमें डुबकी लगाएं विवाश शुक्रा जी ठीक है कुछ भी नहीं किया यह तो वीज़ेपी का जिक्र हो गया कॉंग्रेस को लेकर क्या करेंगे कि कॉंग्रेस को लेकर हमारा जो भी नेर नहर रहेगा हो हमारे राश्री अद्धा जी कहेंगे मैं मन्स से क्या कहेंगे मैं आप से समझना चाहरा हूँ विवाश शुक्रा जी जनता के बीच क्या आप कॉंग्रेस के प्रताशी का जिक्र नहीं करेंगे कि कॉंग्रेस को वोट दिर हो यह ऐसा क्या दिया जाएगा गठवंदन की तरफ से क्या पर को सोंग्रेस कर लेंगे लेकिन टा कॉंग्रेस को वोटना देदे इसके ¿क्या करेंगे के हमें कंग्रेस और बीजेपी को वोट नह दे दे हमें यह नहीं करना है हम अपनी योजनाय है और गड़बंदन की शक्ती जनता के सामने लेंगे और अपनी चीजों को बताएंगे जनता हमें ओड करेगी हमें किसी की मोधी की तरह खामिया बताने की जरूत नहीं है जरे मुर्दे उठाने की जरूत नहीं है अपनी योजनाओं को बताएंगे अपनी रणनीट को बताएंगे जलता हमें पसंद करेंगे और जाज़ी दिलाएगे अमित तिवारी जी देखिए चुनाओं का दो हजार चौरा के बाद से रंगरू बदल गया है और मंदर जाना कोई बुरी बात नहीं है चुनाओं के समय जो फ्रिक्वेंटली आना जाना शुरू हो जाता है जारा तो उसको लेकर कहाए जाता है कि ये परंपरा बीजेपी न शुरू की मोदी जी न शुरू की और कई सारे दूसरे दलों की नेता भी बाद हुए कि नहीं क्या बीजेपी को समस्या है इससे मंदर जा रहे है तो क्या समस्या है बीजेपी को जाने दीजे ह tuvo ही इस्ट क का डम आप प्रियंका गांदी जी है प्रियंका गांधी लोग प्रियनेता है नहीं आपको कि अधें का टहुंत happy आप विवास खळी एक मिए वाशुक्रा जी आपी आप इस लाइक को बिवार शुक्रा जी आपने इस बैस को एक अलग डिरेक्शन देने कोशिश की बहुत संशेप में सुख खत्म करना चाहता हूं कि ये नाम को लिकर क्या जिक्र है क्या प्रेंका गांधी वाटरा पूरा नाम नहीं है बिल्कु पूरा नाम है लेकिन ये प्रधान मंत्री जी क या प्रधान मंत्री जी का पूरा नाम है मुझे नहीं पता मैं इसे पूछना चा रही है। पूरे देशवर में और सवा की शुरुवात कर चुके गुजरात में भी गानी नगर में उन्होंने आमजन सवा को संबोदित कियाता है अमरवाद में भी तो आप इसे देख रहे होंगे कि इस वार इस्टेडरजी कुछ अलग है और इस्टेडरजी कॉंग्रेस की जो नजर रही है कि दलिद वोडवेंग को लेकर गठवन में पर निशाना साथना चाह रही है और जो आपने कहा कि जो मुख्य सीटे हैं बीजेपी के बड़े बड़े निताओं की वहां पर श्ट्राइक करना चाह रही है कि क्या आप देखते आगे आने वैसे में क्या और मैसूस कर रही है वो विसेश मुद्दा था उनका हिंदू वात का हिंदू धन्र के लोगों का जो जो उनके प्रमुक्ह स्थर हैं वहां जाके राहूल जी जो कॉंग्रेस के अध्यक्षर शुरूआत उन्होंने की मंदिरों में जाके पिछले चुनाव में भी वो मंदिरों में गए पहले इसके पहले कॉंग्रेस के लोग इन बातों से सतरक रहते थे नहीं जाते थे अब उन्ने ये अपनी रणवनीत को बदला और उन्ने ये समझा कानवरेस के लोगों ने कि हम लिये भाज़पा से इस रणवनीत को हमें अपनाना चाहिए क्योंकि हम एक पूरे वर्ग को हम नाराज करना है जी और इसलिए ये जो कॉंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष राहुली हैं उन्होंने हिंदू धन्द के लोगों को हिंदू वर्ग के लोगों को रिजाने के लिए ये उनके धन्द इस तरों पर जाने का उन्होंने वो था कि जो उनका जो बेस्वोट बैंक है दलित वरका और संख्यक वरका उस पर जो सेंद जो लगाने का जो प्रयास कंग्रेस का बहुत है और कुछ प्रयास कुछ किसी नेता से जो अभी क्रियंका जी मिली उसे बस्पास सुप्रीमों को थोड़ा खत्रा महसूस हो रहा है क वो उनके बेस्वोट पे कंग्रेस सेंद लगा रही है जी और इसी लिए बस्ता प्रमुख ने एक कड़ा संदेश जनता को देने का प्रयास किया बिल्कुल हमें तेवारी जी आप जड़ा उपर तक बात पहुँचाईए वरिष्ट आला कमान के नेताओं को कि राजनितिक तोर पर राजनितिक करते समय मंचों से अपने फाइदे दूसरों के नुकसान बताते समय सब कुछ करिए लेकिन भाषा की मर्यादा बनाए रखें संसकर्ती मंत्री हैं महेश शर्मा बेहद विवारस पर उन्होंने टिपड़े की मंशा सोच विचाप जो रहे हूँ वो देखता नहीं है मुह से निकलने वे शब्दों सुनाई पड़ते हैं और आपके भी आपके ये हैं कि अमितिवारी जी आपने उसका सपोर्ट किया है उस शब्द का और जन्हों ने शब्द को इस्तेमाल किया आपने उनका उनका वी सपूर्ट किया अगर कोई बात कोई बात गलत है आप यह नहीं कहा कि आप यह कह सकते कि शुक्रिया अमित्यवारी जी विवाशुक्ला जी प्रदिर सिंग जी और आजेश मैसरी जी बहुत बहुत दन्यवार तो चुनाव है चुनावों के दौर में बोलना भी पड़ेगा लेकिन कैसे बोलना है इसको भी समझना पड़ेगा मंदिर भी जाना पड़ेगा दूसरे धर्मों के लोगों को भी लुभाना पड़ेगा गंगा के सहारे वोट वेंग पाने की जो चाहत शुरू हो गई है इससे जारा जरूरी है कि उस गंगा को साफ किया जाए इस दिशाव में मिज़ूर कर काम करना होगा नमस्कार